नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं online Acting Guru. और कुछ लोगों के सवाल थे कि रंगमंच क्या होता है, थिएटर क्या होता है, थिएटर में आखिर क्या होता है, ये बहुत सारे लोग जानना चाहते थे। तो आज इस छोटी सी वीडियो में मैं आपको कुछ मुख्तसर बात आपको इस वीडियो में दूंगा कि थिएटर होता क्या है। थिएटर जो है यानी कि रंगमंच, वो एक, अ, ब्लैक बॉक्स के अंदर लोग नाटक करते हैं। उसकी कई सारी चीज़ें होती हैं। लोग ओपन थिएटर भी करते हैं, खुले मैदान में भी लोग थिएटर करते हैं और एक ऑडिटोरियम के अंदर भी थिएटर होता है। तो थिएटर तो कहीं भी हो सकता है, ओपन में भी हो सकता है और इंडोर आउटडोर सभी तरीके से थिएटर हो सकता है। मगर ये बेसिक कुछ चीज़ें जो लोग जानना चाहते थे कि थिएटर होता क्या है, यानी कि एक कहानी जो राइटर लिखता है उसको एक नाटक के फॉर्म में लिखता है, यानी स्क्रीन प्ले के साथ में लिखता है एक राइटर। डायलॉग जैसी मान लीजिए श्याम का डायलॉग है मैं घर जा रहा हूँ, और राम का डायलॉग है कि मैं आज घर शाम को नहीं आऊँगा। तो उसमें प्रॉपर डायलॉग होते हैं हर कैरेक्टर के, उसकी एक पूरी कहानी होती है। यानी कि वो एक से डेढ़ घंटे का नाटक भी होता है, आधे घंटे का नाटक भी होता है, दो घंटे का भी नाटक होता है, तीन घंटे का भी नाटक होता है। और इस तरह से नाटक को जो कलाकार लोग हैं वो याद करते हैं। कई कई महीने रिहर्सल चलती है, एक महीने, दो महीने, बीस दिन, पचास दिन, ऐसे करके रिहर्सल चलती है। और उन, उन नाटक को तैयार कराने के लिए एक डायरेक्टर होता है, जो डायरेक्टर उस नाटक को तैयार कराता है उन कलाकारों के साथ में। नाटक तैयार हो जाता है, उसमें क्या-क्या चीज़ें चाहिए, क्या-क्या प्रॉपर्टीज़ चाहिए, यानी क्या-क्या सामान चाहिए जो आप थिएटर में यूज़ करेंगे, वो सारी चीज़ों की व्यवस्था हो जाती है। सब लोग डायलॉग्स बढ़िया करके याद कर लेते हैं। शुरुआत में जब नाटक बनता है तो लोग स्क्रिप्ट लेके, जो कहानी की स्क्रिप्ट होती है, नाटक की स्क्रिप्ट, उसको याद करते हैं। दो चार दिन, छः दिन ऐसा चलता है। उसके बाद लोग याद कर लेते हैं उसे, फिर स्क्रिप्ट को रख दिया जाता है, स्क्रिप्ट हटा दी जाती है। अब सब लोगों ने याद कर लिया, अब फ्लोर पर सब लोग आ जाते हैं, यानी स्टेज पर आ जाते हैं और उसको जो उनका नाटक है उसकी परफॉर्मेंस को करना शुरू करते हैं। रोज़ रिहर्सल होती है, सुबह में या शाम में। रिहर्सल होने के बाद नाटक पूरी तरीके से मुकम्मल हो जाता है, तैयार हो जाता है। फिर एक दिन ऐसा आता है कि उस नाटक को स्टेज पर करने का दिन आ जाता है। एक टाइम, एक डेट निश्चित हो जाती है कि इस तारीख को इतने बजे ये नाटक होगा। तो ऑडिटोरियम में लोग आ जाते हैं, बैठ जाते हैं। फिर वहाँ पर जो ये नाटक तैयार होता है उसका एक दो दिन पहले टेक्निकल रन भी होता है, यानी कि टेक्निकल रन बोले तो कि लाइट के साथ में कैसे रिहर्सल होती है। जैसे कोई डायलॉग इधर से बोलता हुआ आएगा तो उस पर लाइट कैसे पड़ेगी, उधर वाले व्यक्ति पर लाइट कैसे आएगी, तो उसका एक टेक्निकल रन भी किया जाता है।
तो लाइट के साथ में पूरी रिहर्सल हो जाती है, नाटक पूरी तरीके से तैयार हो जाता है, फिर एक तारीख को उस नाटक को किया जाता है। वो नाटक परफॉर्मेंस होती है और लोग आते हैं देखने के लिए, लोग तालियां बजाते हैं, अच्छा होता है नाटक। तो ये एक नाटक की प्रक्रिया है। कोई थिएटर जो होता है उसमें इस तरीके से तैयारी होती है, फिर उसकी परफॉर्मेंस इस तरीके से होती है। अब थिएटर अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो तमाम जगहों पर अलग-अलग थिएटर ग्रुप हैं जो अलग-अलग तरीके से थिएटर सिखाते हैं, थिएटर करते हैं या अपने ग्रुप में आपको शामिल कर सकते हैं। उसके लिए आपको प्रयास करना होगा कि वहाँ जुड़ के थोड़ा वहाँ पर बैक स्टेज का काम करना पड़ेगा, फिर आपको ऑन स्टेज भी काम मिल जाएगा। तो आप थिएटर अगर ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप जिस शहर में भी हैं वहाँ ढूंढिए, कोशिश करिए कि कहाँ पर थिएटर है जहाँ हम ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि थिएटर के लोग, रंगमंच के लोग हर शहर में मिल जाते हैं, हर शहर में कहीं ना कहीं थिएटर कर रहे होते हैं। उसकी भली जानकारी आपको ना हो, मगर उसके लिए आपको जो आपके क्षेत्र में सरकारी ऑडिटोरियम होते हैं या कोई धर्मशालाएँ होती हैं जहाँ पर लोग रिहर्सल करते हैं, या सरकारी जगहें ऐसी होती हैं जहाँ पर ऑडिटोरियम टाइप का होता है, वहाँ जाके आप जानकारी लीजिए। वहाँ पर कोई ना कोई थिएटर वाला, म्यूज़िक वाला, रंगमंच वाला व्यक्ति आपको मिल जाएगा और फिर आप उससे थोड़ा सा ताल्लुकात बना के थिएटर ज्वाइन कर सकते हैं। तो अगर थिएटर ज्वाइन करना है तो इस तरह से आप काम कर सकते हैं। और जब आप थिएटर ज्वाइन कर लेंगे तो बहुत सारी चीज़ें जब वहाँ होंगी तो वो आपको खुद ही पता चल जाएंगी। फिलहाल थिएटर से जुड़ी हुई कुछ जानकारी यहाँ आपको मैंने इस वीडियो में दी। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसको लाइक करिएगा, या आपका कोई कमेंट हो तो मुझे ज़रूर बताइएगा। चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thank you.